Everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में पटवारी भर्ती के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इस भर्ती की फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं है और उसके बाद क्या हुआ कि लगातार इस भर्ती की मांग उठना शुरू हुई और जैसे ही किसी भर्ती की बात होना शुरू होती है तो उसके रिगार्डिंग अखबार में खबर लग जाती है। जैसे कि आज की अखबार आप देखोगे तो वहाँ पे ये न्यूज़ आपको देखने को मिल जाएगी कि पटवारियों की भर्ती रुकी है और इसका रीज़न है कि जो स्टेट कैडर बनाया गया है तो उसकी वजह से नए रूल्स बनेंगे और लॉ विभाग के पास जो है वो फाइल भेजी गई है। अगर आपको याद होगा तो लास्ट कैबिनेट मीटिंग में ये बात कही गई थी कि अभी गवर्नमेंट रिव्यू करेगी अपने डिसीज़न को, जहाँ पे इन्होंने डिस्ट्रिक्ट कैडरे को बदल के पटवारी का स्टेट कैडरे बनाया था और अभी आपको ये न्यूज़ देखने को मिल जाती है कि स्टेट कैडर ऑलरेडी बन चुका है तो नए रूल्स बनाए जाएंगे। इससे पहले जो था वो इसमें पटवारी के लिए डिस्ट्रिक्ट कैडर होता था, जिसमें कि वैकेंसी की आपने जो डिटेल देखी होगी तो उसके अकॉर्डिंग अब आपको स्टेट कैडर के अकॉर्डिंग भर्ती देखने को मिल सकती है। मुझे नहीं पता कि ये क्या करने वाले हैं या फिर से डिस्ट्रिक्ट कैडर बनाएंगे, क्योंकि लास्ट कैबिनेट में तो इसी के बारे में बात हो रही थी। लेकिन यहाँ पे टाइम लगने वाला है, क्योंकि अभी तक ये भी तय नहीं हो पाया है कि ये भर्ती राज्य चयन आयोग हमीरपुर करेगा या डिपार्टमेंट खुद करवाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम आपको ये भर्ती डिपार्टमेंट के थ्रू देखने को मिली थी, जहाँ पे उस भर्ती पे हज़ारों सवाल उठे थे, कोर्ट केस हुआ था और आपको याद होगा कि क्या-क्या उस भर्ती में हुआ था। यहाँ पे अब एक बात यह आ जाती है कि अगर सरकार चाहती और तो मतलब जैसे कि राज्य चयन आयोग हमीरपुर तो वर्किंग में नहीं था, तो डिपार्टमेंट लेवल पे भी ये भर्ती हो सकती थी, पब्लिक सर्विस कमीशन शिमला से भी ये भर्ती करवाई जा सकती थी। लेकिन बीच में फिर वो दिक्कत आ जाती है कि रूल्स के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे चीज़ें प्रोसेस हो पाती हैं। जहाँ पे तो आपने देखा होगा कि कुछ भर्तियों के जो आर एन पी रूल्स होते हैं वहाँ पे प्रोविज़न रखा होता है कि चाहे वो भर्ती राज्य चयन आयोग हमीरपुर के माध्यम से हो, पब्लिक सर्विस कमीशन शिमला के माध्यम से हो, लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट होती है जिनके आर एन पी रूल्स में ऐसा कुछ मेंशन नहीं होता है। और अब तो आपको पता है कि पब्लिक सर्विस कमीशन शिमला के पास क्लास थ्री भर्ती का मैंडेट नहीं है, तो या तो आपको ये भर्ती राज्य चयन आयोग हमीरपुर के माध्यम से देखने को मिलेगी, या तो ये भर्ती आपको जो डिपार्टमेंट है खुद करवाएगा। लेकिन हाई चांसेस हैं कि आपको जब राज्य चयन आयोग वर्किंग में आएगा तो ये भर्ती वहीं से आपको देखने को मिलेगी। तो ये कुछ अपडेट है और इसमें टाइम लगने वाला है, तो जिनको अर्जेंसी है, जो वेट करें कि कब यह भर्ती आएगी। वैसे तो वेट तो लगभग एक साल हो गया पटवारी भर्ती का वेट करते हुए, क्योंकि एक साल से लगातार सरकार बात कर रही है, अलग-अलग बयान दिए जाते हैं, इतनी भर्ती होगी, ये भर्ती होगी, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको वेट करना पड़ सकता है। तो जिनको अर्जेंसी है तो उनको मैंने ये बता दिया कि अगर आप एकदम से वेट कर रहे हो, यहाँ पे भी रूल्स बनेंगे, एजेंसी तय होगी, रिक्विजिशन जाएगी, उसके बाद एग्ज़ाम होगा, रिज़ल्ट आएगा, उसके बाद भी ये टाइम लगाते हैं, पटवारी की ट्रेनिंग होगी, उसके बाद भी एकदम ज्वाइनिंग नहीं नहीं दी जाती है। तो हो सकता है कि इसका, इस सरकार के कार्यकाल में पटवारी भर्ती में ज्वाइनिंग भी ना हो पाए, नेक्स्ट गवर्नमेंट में आपको ज्वाइनिंग देखने को मिले। तो यहाँ पे जिस तरह का इनकी वर्किंग है उस हिसाब से मुझे तो यही लगता है। आपको क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।